कुछ दिन पहले अपने कंटेंट को लेकर अनु कपूर की फिल्म हमारे बारह ने जमकर कंट्रोवर्सीज क्रिएट की और अब एक बार फिर से एक फिल्म सुर्खियां बटोर रही है। कंटेंट हर फिल्म की जान होता है, लेकिन आजकल फिल्म के नाम पर जो कुछ दर्शकों को परोसा जा रहा है वो उन्हें कुछ खास सेटिस्फेक्शन नहीं दे रहा है। कई बार कहा जाता है कि फिल्म गलत फैक्ट्स पर आधारित होती है या फिर गलत तरीके की भाषा का उसमें प्रयोग किया जाता है, तो कई बार कुछ सेंसिटिव बातों को भी सरकाजम के नाम पर पेश कर दिया जाता है। ऐसा ही कुछ हुआ फ़िल्म आंख मिचौली में, जहां दिव्यांग लोगों का मजाक बनाने का मामला सुप्रीम कोर्ट तक जा पहुंचा। ये फिल्म रिलीज हुई थी नवंबर साल 2023 में। नमस्कार, आप देख रहे हैं Bharat Express और मैं हूं आपके साथ Babita रैकवाल। फ़िल्म आंख मिचौली पर दिव्यांग लोगों का मजाक बनाने के खिलाफ दायर याचिका पर सुप्रीम कोर्ट ने दिशा निर्देश जारी किया है। सीजेआई ने कहा कि हम विजुअल मीडिया पर दिव्यांगों को चित्रित करने के लिए एक रूपरेखा तैयार कर रहे हैं। असंवेदनशील भाषा विकलांगों के विपरीत है। जो भाषा उन्हें अपमानित करती है वो विकलांगों के प्रति सामाजिक उद्देश्यपरक व्यवहार को खराब करती है। सुप्रीम कोर्ट ने सात दिशा निर्देश जारी किए हैं और ऐसे शब्द जो संस्थागत भेदभाव को जन्म देते हैं, जैसे अपंग शब्द आदि, नकारात्मक आत्म छवि को जन्म देते हैं। वो भाषा जो सामाजिक बाधाओं को नजरअंदाज कर देती है, रचनाकारों को रतौंधी जैसे नुकसान के बारे में पर्याप्त चिकित्सा जानकारी की जांच करनी चाहिए जो भेदभाव को बढ़ा सकती है। ये मिथकों पर आधारित नहीं होनी चाहिए। रूढ़िवादिता दर्शाती है कि विकलांग व्यक्तियों में संवेदी महाशक्तियां बड़ी हुई होती हैं और ये सभी के लिए नहीं हो सकता। फैसले में एक समान भागीदारी की जानकारी होनी चाहिए। हमारे बिना कुछ नहीं सिद्धांत का पालन नहीं किया जाएगा। पीडब्ल्यूडी के अधिकारों की रक्षा के लिए अधिकारों के सम्मेलन में उनके अधिकारों की वकालत करने वाले समूहों के साथ सलाह के बाद ही उन्हें चित्रित करने के उपाय शामिल हैं। फिर हमने प्रशिक्षण और संवेदीकरण कार्यक्रमों का उल्लेख किया है। बता दें कि दिल्ली हाई कोर्ट ने याचिका को खारिज करते हुए कहा था कि हमारे देश में फिल्म को रिलीज होने से पहले उसे सेंसर बोर्ड से पास होना होता है, उससे ज्यादा सेंसरशिप की जरूरत नहीं है। एक फिल्मकार की रचनात्मक स्वतंत्रता का सम्मान किए जाने की जरूरत है, जिसके खिलाफ दिव्यांग वकील निपुण मल्होत्रा ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की थी। याचिकाकर्ता का कहना था कि 2023 में रिलीज हुई इस फिल्म में अल्जाइमर से पीड़ित एक पिता के लिए भुलक्कड़ बाप, मूक बधिर के लिए साउंड प्रूफ सिस्टम, हकलाने वाले व्यक्ति के लिए अटकी हुई कैसेट जैसे अपमानजनक शब्दों का इस्तेमाल किया गया। फिलहाल इस खबर पर आपका क्या कहना है हमें कमेंट कर जरूर बताएं और आपको क्या लगता है, क्या फिल्मों में इस तरीके की भाषा का इस्तेमाल किया जाना सही है या गलत? नमस्कार।